अंकल नमस्ते अरे हाँ हाँ क्या लू क्या लू क्या लू क्या लू क्या लू क्या लू हाँ अंकल ये जूता कितने का है सो रुपिये का है सो रुपिये का पचास रुपिये का दे दो अरे चल अंकल प्लीज दे दो मैं बहुत गरीब हूँ अंकल प्लीज, प्लीज, अरे हाँ, हाँ, पचास रुपिये में ले ले, पचास रुपिये में दे दिया, अंकल, पचास रुपिये ज्यादा है, मेरे हिसाब से चालिस में दे दो, पागल समझता है, बाहर निकल, चल, निकल, अरे, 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 गुस्सा मत करो, देता हूँ, पचास देता हूँ पचास रुपिये तो दे दूँगा लेकिन पहले पहन कर देखता हूँ पीछे मुड़ जाओ मुझे जूता पहनने में शर्म आती है कपड़ा जूते पहनने में शर्म आती है नंगा घूमने में शर्म नहीं आती ये ले अंकल मैं कैसा लग रहा हूँ ला पैसे दे कितने अच्छे हैं कितने अच्छे हैं ला पैसे दे पचास रूपिय ला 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 इतनी बड़ी दुकान है इतना पैसा कमा लिया फिर भी पैसा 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 कितने पैसे कमा के क्या करोगे कभी किसी गरीब को फिरी में देना भी सिखो हमेशा पैसा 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 अच्छा चलता हूं नमस्ते नमस्ते अरे नमस्ते गया तेल लेने मेरे पैसे दे कि आग गया मैं आज इसके घर जाकर पैसे लेके आऊँगा देखो देखो कितने अच्छे जूते हैं इतने बड़े जूते कहां से लेके आया पचास रुपीये में खरीदकर लाया हूँ चोरी करके लाया है मेरी दुकान में आया जूते पहने और भाग गया यही सब सिखाते हो अपने बच्चे को हैं समझा नहीं सकते हैं तुने चोरी की तुने चोरी करता है अंकल बचा लो अंकल बचा लो मेरे पापा बहुत खतरनाक है मेरे पापा मुझे मार डालेंगे मुझे बचा लो बचा लो अंकल मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ अब अच्छो फट अरे अरे बच्चा है छोड़ दो बेटा अगर दुबारे मेरी दुकान में आकर चोरी की मैं तुझे बहुत मारूंगा मारोगे अच्छा लात मारोगे थपड से मारोगे या फिर डंडे से मारोगे डंडे से मारूँगा डंडे से लकडी के डंडे से या फिर लोहे के डंडे से अरे लकडी के डंडे से मारूँगा कच्छी लकडी के डंडे से या फिर सूखी लकडी के डंडे से पागल है क्या त लाला जी को चाय पिला लाला जी मैं बना कर ला हूँ चाय हाँ जा बना कर ला हाँ जा तू चाय बना कर ला वैसे मेरा बेटा अच्छा है बस थोड़ा सरारती है लेकिन अच्छा है जा बेटा जा चाय बना कर ला जा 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 लाला जी दूध की चाय पियोगे या फिर बिना दूद की दूद की बना करला गाई के दूद की या फिर भैस के दूद की कैसे फालतु सवाल पूछता है ये जा भैस के दूद की चाय बना करला जा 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 भैस का दूद भैस का दूद तो हमारे घर में है ही नहीं तो गाई के दूध की चाय बना करला, हाल तो सवाल क्यों पूछ रहा है, जा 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 जा, जिसके घर में भैस का दूध नहीं होगा, उसके घर में गाई का दूध कहां से आएगा, ना गाई का दूध है, ना भैस का दूध है, मैं पागल हूँ, पूछ क्यों रहा है, मैं रहा हूँ, अरे लाला जी बैठो, चाई पी कर जाओगे, बिट्टू, क्या बत्तमी जी है, पागल है तू हाँ, तुझे चाई बनानी है या नहीं, पहले ये बताओ, चाई गिलास में पियोगे या फिर कप में, पागल है तू है, अरे जा, जा कप में बना कर ला, हमारे घर में कप नहीं है, तो चाई कैसे पिलाएं कप में, अरे तो महराज गिलास में चाई ले करा, कहां फच गया यार मैं, काज के गिलास में या फिर इस्टील के गिलास में, अरे ये तो अजीब आदिमी है, ये चाई पिला रहा है या मजाक कर रहा है, मैं जा रहा हूँ, मुझ लेकिन हमारे घर में बैस का दूद नहीं है अरे अरे लाला जी अरे बैठो चाई पी कर जाओ अरे लाला चाई पी कर तो जा